IQ Academy स्वागत है। आज आपके लिए Railway की एक और बड़ी भर्ती की न्यूज आ गई है पल पल की अपडेट के साथ। तो आप देख पा रहे होंगे C N two two thousand nineteen यानी कि पैरामेडिकल में आपकी एक और बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। तो आप इसको ज़रूर देखिए, पूरी वैकेंसी में क्या न्यूज़ है, आपको Qualification क्या होगी, कब से फॉर्म भर सकते हो, पूरी जानकारी मिलेगी एक एक नोटिस के साथ, और फीस क्या होगी पूरी जानकारी मिलेगी, वैकेंसी कितनी होगी, ये पूरी आपको मैं बताने वाला हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। तो चलते हैं अपन RRB भोपाल की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा RRB भोपाल का भी और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का है, तो दोनों आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलते हैं अपन ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। तो ये आप देख पा रहे होंगे RRB भोपाल का ऑफिशियल अकाउंट है, तो इसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी एक एक चीज़ के साथ। तो आप देख पा रहे होंगे ये RRB भोपाल का, तो इसमें आपको नीचे चलना है। तो नीचे कहाँ तक चलना है आपको, आपको नीचे यहाँ चलना है। यहाँ लिखा हुआ है new and update C N two thousand nineteen paramedicals categories. इसके अंदर बहुत बड़ी वैकेंसी निकल गई है। तो वैकेंसी क्या है, तो आप देख पा रहे होंगे चार तीन दो हज़ार उन्नीस यानी कि आज ही निकला है Official Notification. इसमें क्या लिखा हुआ है, detail centralised employ notice C N two thousand nineteen paramedical category. तो आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, तो मैंने डाउनलोड कर रखा है, तो मैं आपको उसमें पूरी जानकारी बताने वाला हूँ एक एक जानकारी के साथ। इसके बाद नीचे वाला लिखा है click here for submission of online registration. तो ये रजिस्ट्रेशन आपका कब से होगा स्टार्ट, वो सब कुछ आपको मैं बताने वाला हूँ। ये नोटिफ ये लिंक भी आपका ओपन हो जाएगा कुछ ही समय में। तो आपको चलते हैं पहले Official Notification पढ़ लेते हैं, Qualification वगैरह पूरी जानकारी आपको दे देता हूं पल पल की अपडेट के साथ। आपको वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, ठीक है। तो आपको पूरी जानकारी समझ में आ जाएगी आशा करता हूं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि आपको सभी को और भी न्यूज़ में दे सकूं। आप जितना सपोर्ट करोगे उतनी आपके लिए अच्छी अच्छी न्यूज़ मिलती रहेगी। तो ये आप देख पा रहे होंगे Official Notification है पैरामेडिकल जो वैकेंसी निकली है उसके लिए पूरी जानकारी मिलती रहेगी आपको इसमें। तो ये आप देख पा रहे होंगे government of India ministry of railway द्वारा ये जारी किया गया है। तो centralise employed notice notification C N two thousand nineteen, तो ये वैकेंसी निकली है। तो इसमें काम क्या होगा आप देख पा रहे होंगे, इसमें काम ऐसा होगा, बिल्कुल दवाई गोलियों का काम है इसमें पूरा। तो ये देख पा रहे होंगे आप Railway के अंदर इसमें जॉब लगेगी आपकी। तो वैकेंसी कितनी है उसके बारे में जान लेते हैं। इसमें आप देख पा रहे होंगे ये एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन कब जारी किया गया था, ये जारी किया गया था तेईस तारीख को फरवरी में। और इसकी डेट ऑफ वेबसाइट पर कब आई थी, ऑफिशियल वेबसाइट में चार तीन दो हज़ार उन्नीस को आई थी। इसका ओपनिंग रजिस्ट्रेशन कब से, अप्लाई रजिस्ट्रेशन आज से है, यानी कि आज दस बजे से आपका अप्लाई होना शुरू हो जाएगा पैरामेडिकल की में। और इसमें रजिस्ट्रेशन ये देख लो आप, इसमें दो चार दो हज़ार उन्नीस तक इसकी लास्ट डेट रहेगी। और पेमेंट की क्लोजिंग डेट कितनी रहेगी, चार तारीख को ही रहेगी इसकी तेरह बजे, ठीक है। और क्लोजिंग ऑनलाइन पेमेंट इसमें पाँच तारीख तक रहेगी, ऑफलाइन इसको चार तारीख को ख़त्म हो जाएगी। इसमें एग्जाम डेट कब रहेगी आप वगैरह ये देख पा रहे हो आप। Post submission application complete in all respect, तो आपको सब सबमिशन हो जाएगा चार तारीख को तेईस बजे उनसठ मिनट यानी कि बारह बजे। और इसका एग्जाम कब होगा, tentative schedule during first week of June. June के फर्स्ट वीक में आपका इसका एग्जाम भी करवा दिया जाएगा। जून में नहीं तो आपका सेकंड वीक में मान लो, आपका इसमें ज़्यादा डिले नहीं किया जाएगा, बिल्कुल आपका रिजल्ट और सभी जानकारी इस चैनल के द्वारा मिलती रहती है ग्रुप डी वगैरह की सभी की। तो आप देख पा रहे होंगे इसमें पूरी जानकारी मिल रही है आपको। फर्स्ट वीक में आपका इसमें एग्जाम करवा दिया जाएगा। इसके बाद आपको मैं बताता हूँ इसमें वैकेंसी कितनी है। तो आप देख पा रहे होंगे डस्टिन, स्टाफ नर्स, डेंटल सभी में वैकेंसी निकली हुई है, तो आप अलग अलग देख सकते हो। तो ये देख रहे हो आप इसमें चार वैकेंसी, ग्यारह सौ नौ पोस्ट, मतलब पे, पे ग्रेड भी देखिए आप, पे ग्रेड पैसे कितने हैं इसमें, चौवालीस हज़ार नौ सौ, पैंतीस हज़ार चार सौ, मतलब बहुत अच्छी पेमेंट है आपकी। लास्ट इसमें कम से कम पेमेंट है इक्कीस हज़ार सात सौ। तो आप देख पा रहे होंगे इतनी अच्छी पेमेंट है, आप जल्दी से एक फॉर्म भर दीजिए। और medical standard C two C one ये पूरा वगैरह पूरा जानकारी दे रखी है इसमें। तो टोटल पोस्ट कितनी है इसमें, उन्नीस सौ सैंतीस पोस्ट है, उन्नीस सौ सैंतीस पोस्ट। तो बहुत अच्छी आपके लिए न्यूज़ है दोस्तों, जल्दी से इस फॉर्म को भर दीजिए, बहुत अच्छे पैसे मिल रहे हैं इसमें सब कुछ। इसमें पे ग्रेड कितनी है, ऊपर दो वाली वैकेंसी में सात पे, पे ग्रेड है और, और दूसरी में लेवल सिक्स है, इसमें बहुत अच्छी लेवल भी है, ठीक है। लास्ट लेवल है इसमें थ्री, तो आप इसको जल्दी से भर दीजिए। इसके बाद इसमें क्या है, एज लिमिट क्या है, एज लिमिट इसमें रखी गई है एक सात दो हज़ार उन्नीस तक, वो क्या कितने वर्ष का होना चाहिए, अठारह वर्ष का हो जाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद इसमें एक चीज़ जो लिखी गई है इसमें ध्यान देना है आपको पैरा नंबर वन में, इंपॉर्टेंट नोट इंट्रैक्शन क्या है। तो candidate waiting for final result of prescribed educational qualification should not apply. मान लो कोई रिजल्ट का इंतजार कर रहा है तो इस फॉर्म को नहीं भरे, ठीक है। तो इसमें साफ साफ बोला गया है जो भी कोई रिजल्ट का इंतजार कर रहा है यानी अपेयरिंग में है वो इस फॉर्म को नहीं भर सकता है, ठीक है। तो इसके बाद और जानकारी में चलते हैं अपन, आपको मैं पूरी जानकारी बता देता हूँ। इस फॉर्म को केवल नर्सिंग वगैरह वाले ही भर सकते हैं। तो इसमें आपको मैं बताता हूँ अभी स्टेज ऑफ एग्जाम, इसमें एग्जाम होगा सीबीटी, सीबीटी एग्जाम होगा। इसमें mark negative marking, negative marking one by third होगी इसमें पूरी। आप इसमें ये मोबाइल वगैरह ये सब कुछ नहीं ले जा सकते, जैसे लीगल आइटम होते हैं कोई भी। Centre allocation of depend upon the technical and logically feasibility. तो आप देख पा रहे होंगे इसमें ये ट्रेवल अदर सिटीज स्टेज, वो भी आपको इसमें देखना होगा। इसके बाद इसमें क्या इंटरेक्शन है आपको मैं और बता देता हूँ।
आपकी इसमें फीस वगैरह क्या रहेगी वो पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप देख पा रहे होंगे जो भी वैकेंसी थी उनकी एज लिमिट आप देख सकते हो इसमें एस सी एस टी वालों के लिए कितनी चलेगी सभी के लिए। और इसमें फीस क्या रहने वाली है, फीस का देख लो, जनरल वालों की कैटेगरी की और ओबीसी की है पाँच सौ रुपये रहने वाली है, और S C S T female candidate की, एक सर्विस मैन की, पीडब्ल्यूडी की यानी इसमें दो सौ पचास रुपये फीस रखी गई है, जो कि वापस रिफंड कर दी जाएगी। पाँच सौ में से तीन सौ नब्बे रुपये वापस कर दिए जाएंगे और एस सी एस टी वालों के दो सौ चालीस रुपये वापस रिफंड कर दिए जाएंगे। तो ये आप सभी को पता होगा। इसके बाद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वगैरह आप कर सकते हो, पेमेंट आप आपके डेबिट कार्ड से कर सकते हो और ऑफलाइन भी कर सकते हो। इसमें रिजर्वेशन रखा गया है, सब कुछ है इसमें, ठीक है। और जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनकी आठ लाख से ज़्यादा पेमेंट नहीं होनी चाहिए, तब वो क्या आएंगे, आरक्षण में आ जाएंगे, रिजर्वेशन में आ जाएंगे। तो ये इसमें जानकारी है। इसके बाद इसमें आपको एजुकेशनल Qualification बता देता हूँ मैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे एजुकेशनल Qualification क्या है। Educational Qualification candidate should have requested minimum educational technical professional qualification included for the post in annexure A. ये होना ज़रूरी है इसमें एनेक्सरी ए, तभी इस फॉर्म को भर सकते हो आप, अदरवाइज इस फॉर्म को नहीं भर सकते। तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आज से हो जाएगा आपका, आप आज से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और आपका इसमें सी बी टी वन में क्या क्या आएगा वो भी आपको मैं बता देता हूँ। तो क्या क्या आएंगे देख पा रहे होंगे आप। प्रोफेशनल एबिलिटी आएंगे, सत्तर क्वेश्चन आएंगे, सत्तर मार्क्स के आएंगे। इसके बाद जनरल अवेयरनेस आएंगे दस नंबर के और दस ही मार्क्स के रहेंगे। General arithmetic, general intelligence, reasoning total मिला के दस क्वेश्चन आएंगे, दस नंबर के आएंगे। जनरल साइंस दस क्वेश्चन आएंगे, दस नंबर के, यानी कि टोटल क्वेश्चन हो गए नंबर ऑफ हंड्रेड और हंड्रेड मार्क्स हो गए। तो आपको देख रहे होंगे आप प्रोफेशनल एबिलिटी, तो इसी में ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि ये सत्तर नंबर के क्वेश्चन है और सत्तर क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा पार्ट रहता है इसमें। जो भी इस फॉर्म को भरने वाले हैं उन सभी के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है। वो भले से करे ना करे जनरल अर्थमेटिक और जनरल इंटेलिजेंसी को, वो एक ही पार्ट से पास हो सकता है। सत्तर नंबर आ गए यानी कि वो पास हो गया, तो आपको बिल्कुल जानकारी मिल जाएगी। इसमें एक एक जानकारी आपको मिल गई है। देख पा रहे होंगे आप इसमें जो जनरल है सबकी कैटेगरी वालों के उनके लिए कितने नंबर लाना जरूरी है। You are और ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस परसेंट नंबर लाना अनिवार्य है। इसमें S C, S C S T एसटी के लिए पच्चीस परसेंट और ओबीसी एससी के लिए तीस परसेंट नंबर लाना इसमें अनिवार्य है, तभी वो पास होगा इसमें। तो आपको इसमें पूरी जानकारी मिल गई होगी। आशा करता हूँ नॉर्मलाइजेशन वगैरह इसमें सब कुछ होगा जो कि आप देख पा रहे हैं। मॉक टेस्ट भी आपको मिलेगा, सब कुछ पूरी जानकारी मिल गई है। आशा करते हैं आपको पूरी जानकारी मिल गई है आपको इसमें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।